नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder Study Point में। मैं Diwakar Gupta. Science and technology series one में आज हम विस्फोटक एवं उनकी रासायनिक संरचना, जो केमिस्ट्री का एक पार्ट है, और इसमें हम लोग जानते हैं कि प्रीवियस ईयर में डिफरेंट टाइप ऑफ एक्सप्लोसिव्स, उनके फुल फॉर्म, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़, इन सब से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आज के लेक्चर में हम दोस्तों पढ़ते हैं विस्फोटक एवं उनकी रासायनिक संरचना और उनसे संबंधित विभिन्न महत्वपूर्ण तत्व। विस्फोटक क्या होते हैं आप सभी जानते हैं। कुछ ऐसे यौगिक या केमिकल का मिश्रण होते हैं जिनमें आग लगने पर या आघात करने पर, आघात से क्या मतलब है यहाँ पर कि उस पर प्रेशर पड़ना चाहिए, तो प्रेशर पड़ने पर उसमें तीव्र विस्फोट होता है जिससे बहुत उससे एनर्जी निकलती है। विस्फोटित होना या उसको इसी को एक्सप्लोजन कहते हैं, और उसके उसी से जो है ज़्यादा सी एनर्जी निकलती है और बहुत भारी मात्रा में गैसें बनती हैं, जिससे क्या होता है ये वातावरण को नुकसान तो पहुंचाता ही है और जन सामान्य की जान माल के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं। लेकिन विस्फोटक जब कभी बनाए गए थे तो उनका उद्देश्य जो है <clears throat> विनाश करने का नहीं था, उनका उनका उद्देश्य निर्माण का था कि बड़े-बड़े चट्टानों को तोड़ना और मानव के कल्याणकारी का कामों में उसको लगाने के लिए। अल्फ्रेड नोबेल साहब ने भी इसीलिए बनाया था, लेकिन बाद में उसका दुरुपयोग होने लगा तो वो खुद खिन्न हो गए थे और उन्होंने इसीलिए फिर नोबेल प्राइज़ शुरू किया। तो पहले तो जानते हैं कि कुछ विस्फोटक जो बार-बार पेपर में आते हैं वो कौन-कौन से हैं, उनका फुल फॉर्म क्या है और उनके खोजकर्ता कौन है, ये क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो आरडीएक्स बहुत नाम सुना होगा, लेकिन हो सकता है आप फुल फॉर्म ना जानते हो। तो research and developed exclusive explosive, research and developed explosive का पूरा नाम है। इसके खोजकर्ता हैनिंग है, जिन्होंने 1899 में इसकी खोज की थी, 1899 में। और अगर इसका फुल फॉर्म पूछें या फुल फॉर्म तो खैर रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोसिव है, अगर इसका केमिकल कंपोजिशन की बात की जाए तो साइक्लोट्राईमिथाइलिन ट्राईनाइट्रामाइन, ये इसका केमिकल कंपोजिशन हो गया जो आपको याद रखना है। और इसको प्लास्टिक विस्फोटक भी कहते हैं। उपनाम अगर पूछ लिया जाए कि प्लास्टिक विस्फोटक निम्न में किसे कहते हैं, आरडीएक्स, टीएनजी, डायनामाइट, टीएनपी, तो आपको क्या लगाना है, आरडीएक्स पे क्लिक करना है, क्योंकि आरडीएक्स को ही प्लास्टिक विस्फोटक कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है बिल्कुल। और इसको टी फोर हेक्स, हेक्सोजन भी कहते हैं और साइक्लोनाइट भी कहते हैं। ये आप नोट डाउन करते रहिएगा जो चीज़ें आपको पता नहीं है, क्योंकि ये मैंने बहुत ही रिसर्च से खुद ही बनाया, कई जगह से मैंने रेफरेंस लिया है इस नोट्स को बनाने में।
फिर टीएनजी जिसे नोबल का तेल, बहुत बार ये क्वेश्चन आया, आप कोई भी पेपर उठा लीजिए UPPSC का, साइंस में जो है बार बार पूछा जाता है नोबल का तेल किस किस केमिकल को कहते हैं या किस विस्फोटक का नाम है, तो ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन या टीएनजी, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन इसका फुल फॉर्म हो गया। और ये बेसिकली है क्या, इसका डायनामाइट बनाने में प्रयोग होता है टीएनजी का, और इसकी खोज की थी एस्कानियो सोबेरे, सोबरेसो, सोबरेरो अठारह में। ईयर यहाँ कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखता, मेन आपको इन्वेंटर का नाम याद रखना है। अब इसका केमिकल कंपोजिशन या कैसे तैयार होता है, ये क्लास टेंथ से ही पढ़ाया जाता है हमको। सांद्र का मतलब कंसंट्रेटेड, जो लोग इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए मैं बता दूं, कंसंट्रेटेड और H two S O four sulphuric acid आप जानते हैं। तो सांद्र concentrated H two S O four लेते हैं, कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री और ग्लिसरीन, ये तीनों को मिलाने से एक निश्चित अनुपात पे टीएनजी का टीएनजी बनता है, जिसको नोबेल का तेल कहते हैं। फिर डायनामाइट बहुत ही फेमस है, आप सभी जानते हैं डायनामाइट, और इसका पूर्ण नाम भी डायनामाइट ही है। इसको अल्फ्रेड नोबल साहब ने, जिनके नाम से आज दुनिया में नोबेल पुरस्कार चलता है, अठारह में खोजा था। इन्होंने तो भले मकसद के लिए खोजा था कि जो है इससे बड़ी बड़ी चट्टानों में विस्फोट करके रास्ता बनाने के लिए और मानव के लिए सुविधा, इन सब चीज़ों के लिए। लेकिन <clears throat> हुआ क्या, उसका बाद में जो है युद्ध में प्रयोग होने लगा और विभिन्न विध्वंसकारी गतिविधियों में उसका प्रयोग होने लगा। तो इसका रासायनिक संगठन क्या है, टीएनजी ही है, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। बस डायनामाइट में क्या होता है, टीएनजी तो केमिकल केमिकल हो गए, इनमें कुछ और ख़ास चीज़ें जैसे चाइना की एक मिट्टी है और ये सब चीज़ें उसमें जब ऐड करके उसको एक बम का या एक्सप्लोसिव का रूप दे दिया जाता है, वो डायनामाइट कहलाने लगता है। फिर टीएनपी ट्राईनाइट्रोफिनॉल या इसको पिक्रिक एसिड कहते हैं, बहुत पूछा जाता है पिक्रिक एसिड। पिक्रिक एसिड इसको हरमन स्प्रेंगल ने 1871 में इसका विस्फोटक गुण दर्शाया था। मतलब इसकी, इस केमिकल की खोज किसी और ने की होगी, लेकिन जो इसको विस्फोटक के तौर पर प्रयोग करने का पहली बार जो है गुण दर्शाया था वो हरमन स्प्रेंगल थे। इसमें क्या क्या मिलाया गया, फिनॉल, कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री, तीनों को मिलाने से टीएनपी का निर्माण होता है। फिर टीएनटी की बात करते हैं, ट्राईनाइट्रोटालिन, इसका फुल फॉर्म है, कई बार पूछा गया है, इसको ध्यान से देख लीजिए। ट्राईनाइट्रोटॉलिन इसका फुल फॉर्म है, इसको जोसेफ बिलब्रांड ने अठारह में खोजा था और इसमें टॉयलिन केमिकल है ये एच टू एस ओ फोर और एच एन ओ थ्री, ये तीनों का कंपोजिशन करके टीएनटी का निर्माण किया जाता है। अब हम कुछ और देखेंगे और उनके क्या क्या डायनामाइट के बारे में पहले हम डिटेल में देखते हैं कि थोड़ा और इससे क्या होता है। ये तीव्र विस्फोटक है, शांतिकाल के लिए बनाया गया है। डायनामाइट के निर्माण में नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग होता है, आप जानते हैं, और नाइट्रोग्लिसरीन आवश्यकता से अधिक सुग्राही होता है और इसकी सुग्राहिता को कम करने के लिए कीजलगर मिलाया जाता है, क्योंकि अगर कीजलगर नहीं मिलाया जाए तो इस ये थोड़ा सा भी प्रेशर पड़ने पर खुद भी फट सकता है। अब अगर कहीं पूछा जाता है डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की मात्रा कितनी होती है तो 20, 40 या 60 प्रतिशत रहती है। 20 भी हो सकती है, 40 भी हो सकती है, 60 से 75 प्रतिशत तक भी हो सकती है। इसकी प्रबलता जो है नाइट्रोग्लिसरीन, जितना ज़्यादा नाइट्रोग्लिसरीन इसमें मिलाया जाएगा और उतनी इसकी प्रबलता होगी। नाइट्रोग्लिसरीन आप समझ ही रहे हैं कि concentrated H two S O four, H N O three और क्या था ग्लिसरीन, ये तीनों के मिश्रण से नाइट्रोग्लिसरीन तैयार होता है। पचहत्तर प्रतिशत नाइट्रोग्लिसरीन वाला डायनामाइट प्रबलतम होता है, मतलब सबसे ज़्यादा प्रबलतम अगर पूछा जाए तो उसमें पचहत्तर परसेंट कीजलगर या काश चूर्ण, मैंने ऊपर ही बताया आपको कि इसका प्रयोग होता है, जिससे उसमें इसको सुरक्षित रख लिया जाता है, जिससे ये यातायात में और लाने ले जाने में इसका कहीं विस्फोट ना हो जाए। और नाइट्रोग्लिसरीन तेरह डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है। ये एक आपको याद रखने योग्य बिंदु है कि तेरह डिग्री सेंटीग्रेड पर ये जम जाता है। नाइट्रोग्लिसरीन के साथ में नाइट्रोग्लाइकॉल का उपयोग अब होने लगा है। अब नाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग ना होकर नाइट्रोग्लाइकॉल का उपयोग होने लगा है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम और देखते हैं विस्फोटक जेलेटिन। आप, आपने सुना होगा कि जेलेटिन की छड़ें, तो ये भी बहुत ही तीव्र विस्फोटक होता है और शांतिकाल में उपयोग मेन वही चट्टानों को तोड़ने और इस तरह के कामों में, जैसे कोई पुराना पुल हो या पुराना घर हो उसको ढहाना हो, कोई बहुत ऊंची आठ दस मंजिला बिल्डिंग हो जो जिसको ढहाना जरूरी हो, तो ऐसे में जिलेटिन की छड़ें जो है उनको तारों से उस चारों तरफ से बांध दिया जाता है, एक सर्किट बना दिया जाता है, इलेक्ट्रिक का सर्किट, और उसमें स्पार्क स्पार्किंग करके उस, उससे विस्फोट कराया जाता है। मेनली इसको रॉक्स को तोड़ने यानी चट्टानों को तोड़ने में काम लाया जाता है। फिर टीएनजी आप शॉर्ट में देख ही चुके हैं, ये भी तीव्र विस्फोटक है, ये युद्ध के लिए प्रयोग होता है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन एक कार्बनिक कंपाउंड है, यानी कार्बनिक कंपाउंड है और ये अत्यंत खतरनाक विस्फोटक है। इसको हम टू फोर सिक्स, इसका जो केमिकल फार्मूला है ट्राइनाइट्रोटोलुइन कह सकते हैं। और इसका केमिकल फार्मूला क्या है ये कभी नहीं पूछा जाएगा, खासकर UPPSC exams में इस लेवल के क्वेश्चन नहीं आते हैं। हाँ, लेकिन ये जरूर पूछा जा सकता है कि किस तरह का मिश्रण होता है। येलो सॉलिड होता है ये, यानी पीले ठोस रंग, ठोस पीला ठोस मिश्रण होता है ये, और ये एक रीजेंट की तरह उपयोग होता है इसका।
फिर टीएनटी को सबसे पहले बनाया गया था जर्मन केमिस्ट जूलियस विल्बर्ड ने, जो मैंने पहले पन्ने पर आपको बताया था समरी में। और ओरिजिनली इसको क्या कहते थे, येलो डाई की तरह प्रयोग करते थे पहले, मतलब ये रंगने के काम आता था, लेकिन बाद में इसको किसने, हॉशरमैन, कॉल हॉशरमैन ने इसके विस्फोटक गुणों का पता लगाया अठारह सौ इक्यानवे में, तब से ये विस्फोटक के तौर पर प्रयुक्त होने लगा। फिर पिक्रिक एसिड समरी में बता चुका हूँ, ऑर्गेनिक कंपाउंड ये भी है, इसमें भी कार्बन बेस्ड होता है, सी ये इसका फार्मूला है, कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको लिखने को लिख सकते हैं। और इसका I U P A C name जो है टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल है, इसको टी एन पी कहते हैं, इसीलिए टी एन पी जरूर याद रखिएगा क्योंकि मिलते जुलते नाम है, टी एन जी, टी एन पी इस तरह के। और picric acid was probably first mentioned in alchemical writing of John Rudolf Glauber in nineteen seventy, nineteen forty two में। तो सबसे पहले इसके बारे में लिखा किसने, जॉन रुडोल्फ ग्लॉबर ने। और इसकी सिंथेसिस किससे की जाती है, इसको बनाया जाता है फिनॉल से। और इसका सबसे पहले जो सक्सेसफुली अकॉम्प्लिश्ड हुआ था, सबसे पहले जो बनाया गया था ये अठारह सौ इकतालीस में बनाया गया था। और इसकी जो केमिकल प्रॉपर्टी बताई थी वो किसने बताई थी, हरमन स्प्रेंगल ने। ये भी एक केमिस्ट या साइंटिस्ट रहे होंगे। देखिए पहले कोई भी केमिकल खोज लिया जाता है, जैसे पिक्रिक एसिड है तो ये नॉर्मल चीज़ों की, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड है वैसे पिक्रिक एसिड है, लेकिन बाद में जब उस पर और एक्सपेरिमेंट करते थे लोग तो उसके और गुणों का पता लगाते थे। तो ये हरमन स्प्रेंगल नाम के साइंटिस्ट ने अठारह सौ इकहत्तर में पता लगाया कि पिक्रिक एसिड को एक विस्फोटक की तरह से प्रयोग किया जाता है। तो इसको फिर बाद में क्या किया गया, it could be detonated and most military powers used picric acid. तो आज की डेट में मिलिट्री पावर जो है, मतलब सेना में सबसे ज़्यादा पिक्रिक एसिड या का प्रयोग हो रहा है। अमोनियम नाइट्रेट भी एक विस्फोटक है और ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, यानी इसमें कार्बन का रोल नहीं है। इसका रासायनिक फार्मूला N H four N S N O three है, ये आपको याद रखना चाहिए। साधारण ताप और दाब पर सफ़ेद रंग का होता है, कलर इसका सफ़ेद होता है, ये क्रिस्टल, क्रिस्टल इसका फॉर्म होता है, ठोस होता है ये। और कृषि में भी इसका उपयोग किया जाता है। आप जानते हैं कि अमोनियम नाइट्रेट आपने सुना है, ये उर्वरक के रूप में प्रयोग होता है, बहुत बार हम लोगों ने पढ़ा है। और विस्फोटकों में ऑक्सीकारक के रूप में इसका प्रयोग होता है, यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और ए एन एफ ओ नामक प्रसिद्ध विस्फोटक का यह प्रमुख घटक है।
काला चूर्ण या बारूद, बारूद जानते ही हैं आप, जो है बहुत ही गोली और बंदूक इन सब में इसका इसी का प्रयोग होता है। ये मंद विस्फोटक होता है, शांति और युद्ध दोनों के लिए प्रयोग होता है। इसमें क्या क्या मिक्सचर होता है? पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और सल्फर। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट है ये कि बारूद का केमिकल कंपोजिशन में क्या क्या होता है। तो पहला पोटेशियम नाइट्रेट, दूसरा चारकोल और तीसरा सल्फर, ये तीनों आपको याद रखने हैं। फिर मरकरी फल्मिनेट, ये सहायक विस्फोटक या युद्ध के लिए इसका भी प्रयोग होता है, मतलब ये इसकी तीव्रता कम होती है। ये भी एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड है और एक प्रमुख एक कारतूस में इसका प्रयोग किया जाता है। जो कारतूस बनती हैं, बंदूक की गोलियां जो है कारतूस, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। और घर्षण के प्रति अत्यंत संवेदनशील होता है, तभी कारतूस में डाला जाता है, क्योंकि कारतूस जब जो है बंदूक की नली के अंदर से रगड़ता हुआ निकलता है तब इसमें जो है विस्फोट जो है हो जाता है। फिर आरडीएक्स के बारे में हम जानते हैं, समरी इसकी हम देख चुके हैं। आरडीएक्स को रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोसिव कहते हैं। ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसका formula O two N N C C H two का whole thrice. It is a white solid widely use explosive. ये एक सफ़ेद जो है ठोस धातु है और इसको नाइट्राएमाइड कहते हैं केमिकली। इसका नाम क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर केमिकली इसको कहा जाए तो इसको नाइट्राएमाइड कहेंगे और chemically similar to H M X. और टी एन टी का सबसे ज़्यादा प्रयोग हुआ था वर्ल्ड वार सेकेंड में। अगर कभी क्वेश्चन आ जाए कि द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे ज़्यादा किस विस्फोटक का प्रयोग किया गया था, तो वर्ल्ड वार सेकेंड में आरडीएक्स का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया था। और सबसे पहला प्लास्टिक एक्सक्लूसिव, ये प्लास्टिक एक्सप्लोसिव है। और आरडीएक्स की खोज की थी जॉर्ज फ्रेडरिक हेनिंग ने, who obtained German patent for its manufacture by nitrolysis. Nitrolysis एक क्रिया होती है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का अपघटन कराकर। और नाइट्रोलिसिस किसकी क्या है, हेक्सामीन की नाइट्रोलिसिस कराने से आरडीएक्स जो है प्राप्त होता है। और ये एक प्लास्टिक एक्सप्लोसिव है, ये आपको याद रखिएगा, मैंने शुरुआत में ही बताया था।
आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में अपनी राय कमेंट में ज़रूर देखिएगा और इस सीरीज को फॉलो करिए। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी और दूसरी तरफ बायोलॉजी, Current affairs सभी कुछ चल रहा है और आप अपने जो है बहुमूल्य सुझाव ज़रूर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए क्योंकि आपको इस चैनल पर सभी एग्ज़ाम्स के लिए सफिशिएंट कोर्स मटेरियल मिलता रहेगा। इसी प्रकार नमस्कार, धन्यवाद। देखते रहिए पाथफाइंडर में। नमस्कार।